नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं काफ़ी ज़्यादा एक सीरियस और एक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट इशू हम कहेंगे। पॉलिटी के बेस से अगर हम बात करें तो इसके अंदर Article 142 का जिस तरीके से यूज किया गया है तो इसको हम देखने वाले हैं। अभी क्या हुआ है, Supreme Court ने जो राजीव गांधी की हत्याकांड के जो दोषी हैं A.G. Perarivalan को रिहा करने के आदेश दे दिए हैं। और ये आदेश जो दिए गए हैं वो Supreme Court ने इस आर्टिकल का यूज किया है, Article 142। साथ ही साथ एक आर्टिकल और चर्चा में है, उस आर्टिकल का नाम है 161 आर्टिकल, जो गवर्नर के द्वारा यूज किया जाता है। किसी को पार्डन, जो दोषी होते हैं किसी को पार्डन या फिर किसी की सजा कम करने या कॉम्यूट करने के लिए, तो 161 जिस तरीके से यूज किया जा रहा है या किया जाना था, वहां पर 104, 142 आर्टिकल का यूज करना, ये तमाम बातें जो हैं इस वीडियो के अंदर कवर करने वाले हैं। पीडीएफ के लिए आप लोगों को बता देता हूं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अभी क्या हुआ है, सर्वोच्च न्यायालय यानी Supreme Court ने Article 142 के तहत अपने पूर्ण न्याय प्रदान करने की अपनी असाधारण शक्तियों का प्रयोग किया, यानी कि जो जो Supreme Court है उसको एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पावर दी गई हुई है 142 आर्टिकल के तहत। इसको बहुत अच्छे से कवर करने वाले और अपनी इन एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पावर का यूज करते हुए Supreme Court ने A.G. Perarivalan को यहां पर रिहा कर दिया है। जो ये दोषी थे किसके अंदर, ये दोषी थे जो फॉर्मर Prime Minister थे राजीव गांधी, उनकी हत्याकांड में। अभी थोड़ा सा आपको हिस्ट्री बता देता हूं ताकि आप इस कहानी से अच्छे से रिलेट कर पाए। देखिए, एक टाइम जब हमारे देश में अंग्रेजों का हुकूमत हुआ करती थी, साथ ही साथ उस वक्त श्रीलंका में भी, श्रीलंका, यहाँ पर मैं एक मैप बना देता हूँ, एक मिनट, और यहाँ करते हैं, चल नहीं रहा क्या, एक मिनट, ओके चल रहा है, चल रहा है, क्लियर। अब तो श्रीलंका के अंदर भी क्या था, हाँ ये हमारा देश हो गया, ठीक है, और यहाँ पर ये, ये एक श्रीलंका, एक यहाँ पर हो गया, हमारे सामने आइलैंड होता है। तो जब अंग्रेजों की हुकूमत हुआ करती थी तो यहाँ पर अंग्रेज श्रीलंका में भी थे, तो यहाँ श्रीलंका में अपनी हुकूमत को चलाने के लिए वो भारत से लोगों को लाया करते थे, और भारत से लोगों को किनको लेके गए थे, वो तमिलनाडु के लोगों को लेके चले गए थे। यहाँ पर श्रीलंका में आपको पता है बौद्ध धर्म है, यहाँ के लोगों को सिन्हले कहा जाता है। तो यहाँ पर सिन्हले लोग जो थे वो क्या कहते हैं कि मेजोरिटी के अंदर है। लेकिन जब यहाँ पर अंग्रेजों के द्वारा लोगों को लाया गया, भारत के लोगों को, तमिल के लोगों को लाया गया, तो ये प्रशासन चलाने में हेल्प की उनकी। काफी पढ़े लिखे थे, काफी ऊंचे ऊंचे पदों पर ये पहुंच चुके थे तमिल के लोग। लेकिन जब ये ब्रिटिश जो थे वो इस देश को छोड़ के गए, भारत को छोड़ के गए, तो यहाँ पर जो मेजोरिटी में जो सिन्हले थे, इनको लगा कि हमारे ऊपर जो तमिल हैं ये क्यों राज कर रहे हैं, ये क्यों शासन कर रहे हैं, ये क्यों गवर्नमेंट में। तो यहाँ पर एक तरीके से तमिल के लोगों को यहाँ से भगाना शुरू हुआ, उनको मारना शुरू हुआ, उनको यहाँ पर किसी भी बड़े एजुकेशन इंस्टीट्यूट में एडमिशन देने से मना कर दिया गया। यहाँ देखा जाए तो एक तरीके से जो तमिल जो लोग थे, जो भारत से आकर बसे थे, इनके राइट्स का उल्लंघन होने लगा। तो यहाँ पर एक लिट्टे करके, LTTE लिट्टे करके क्या था, एक ऑर्गेनाइजेशन आती है, वो अपने हक की मांग करती है और यहाँ पर एक तरीके से सिविल वॉर स्टार्ट हो जाता है। और लिट्टे जो की तमिल लोगों से थे और भारत का तमिल के लोगों के से कनेक्शन कनेक्टिविटी थी, तो यहाँ पर लिट्टे को कभी भारत से दिक्कत नहीं थी और ये हमेशा चाहते थे कि भारत का समर्थन हमेशा लिट्टे को ही प्राप्त हो, क्योंकि एक्चुअल में ये जो लोग हैं लड़ाई लड़ रहे हैं वो हैं तो भारत की। लेकिन हुआ क्या, राजीव गांधी के टाइम में राजीव गांधी के टाइम में जिस तरीके की उम्मीद थी लिट्टे को कि हमारे हमें समर्थन मिलेगा, हमारे राइट्स की बात होगी, लेकिन हुआ उलट। यहाँ पर राजीव गांधी की गवर्नमेंट के अंदर ये बात हो गई कि इन्होंने श्रीलंका की आर्मी का साथ दे दिया और लिट्टे को समाप्त करने की बात हो गई यहाँ पे, और हो भी गए। और इसके चलते क्या हुआ, लिट्टे को जब समाप्त करते हैं, जो लिट्टे से जो लोग जुड़े हुए थे, जो इनके जो समूह यानी जो इस ऑर्गेनाइजेशन के जो लोग थे, इन्होंने एक तरीके से राजीव गांधी से अपना बदला लेने के लिए 21 मई 1991 को एक आत्महत्या वाली, एक कह सकते हैं कि सुसाइडल एक महिला, हम कहेंगे कि अपने अपने एक बेल्ट लगाकर, बेल्ट में बम होता है, अपने आप को उड़ा देते हैं। जब वो राजीव गांधी को हार पहनाने वाले थे और उस वक्त अपने उस बेल्ट में लगे बम को वो उड़ा देती है, एक्टिवेट कर देती है, साथ में इस महिला की भी मौत हो जाती है। तो ये होता है 21 मई 1991 को। इसके बाद 22 मई 1991 को इस केस की जांच शुरू होती है। 25 मई उन्नीस सौ इक्यानवे में आते आते तमिलनाडु सरकार ने इस केस की जांच जो है वो सीबीआई की विशेष टीम को सौंप दी। 11 जून उन्नीस सौ इक्यानवे में सीबीआई ने 19 साल के Perarivalan को गिरफ्तार कर लिया और कहा कि Perarivalan जो है वो मेन सस्पेक्ट है, मेन मास्टरमाइंड है इस हत्याकांड का, और टाडा के तहत जो है वो केस दर्ज किया गया था। 20 मई उन्नीस सौ बानवे आते आते इकतालीस आरोपियों के खिलाफ चार्जशीट जारी की गई थी। 12 लोग जिसमें से मारे मृत पाए गए थे और 3 लोग इसमें फरार थे। 28 जनवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे आते थे इस मामले की लंबी सुनवाई के बाद यहाँ पर कोर्ट ने नीलनी और Perarivalan सहित 26 दोषियों को मौत की सजा सुनाई। फिर बात आते हैं 11 मई उन्नीस सौ निन्यानवे में Supreme Court ने Perarivalan और नीलनी को और गुरुगन, मुरुगन, मुरुगन और संथान सहित चारों की मौत की, आ, मौत की सजा को बरकरार रखा था। 2000 अप्रैल 2000 में आते थे राज्य कैबिनेट और सोनिया गांधी की सिफारिश पर तमिलनाडु के तत्कालीन जो गवर्नर थे नीलनी की सजा को उम्र कैद में तब्दील कर दिया गया था। 2001 में Perarivalan संस्थान और मुरुगन सहित अन्य तीन दोषियों ने भारत के राष्ट्रपति को अपनी याचिका, दया याचिका लिखी थी, सौंपी थी। और 2006 में Perarivalan ने एक आत्मकथा लिखी थी और उन्होंने बताया था कि मुझे फंसाया जा रहा है यहाँ पर। और 11 अगस्त 2011 आते आते तत्कालीन राष्ट्रपति प्रतिभा पाटिल ने 11 साल बाद इन दोषियों की जो दया याचिका है उसको खारिज कर दिया गया था। देखिए यहाँ पर कितने एक लंबा प्रोसेस आप देखते हैं, 1991 से चलते चलते 2011 आ जाता है। इनकी जो दया याचिका ये भी खारिज कर दी जाती है। अगस्त 2011 में 9 सितंबर 2011 को फांसी दी जानी थी, लेकिन तमिलनाडु सरकार जो थी उन्होंने ये प्रस्ताव मद्रास हाईकोर्ट में फांसी के आदेश पर रोक लगा दी थी। अब देखिए जब यहाँ पर हत्याकांड हुआ था तो तमिल के जो लोग थे कहीं ना कहीं Perarivalan के साथ कनेक्ट थे, उन्होंने इसको माफ कर दिया था कि भाई ठीक है जो हुआ ठीक, <clears throat> मतलब इनके पर्सपेक्टिव से इनको कुछ भी इसमें गलत नहीं लगा था, वो इसको माफ कर चुके थे। और अभी भी आप जब देखेंगे तो काफी टाइम से, जैसे आपने ये टाइमलाइन देखी हो तो कहीं ना कहीं माफ करवाने पे या फिर इनको बाहर निकालने के जैसे गवर्नमेंट है लगी हुई है या फिर जो बाकी के जो संस्थान लगे हुए हैं इनको बाहर निकालने के, तो आप देखेंगे कि कैसे लोगों का कनेक्शन था Perarivalan से या फिर जो बाकी के जो लोग थे लिट्टे थे, इनसे बहुत ज्यादा कनेक्टिविटी है। और तमिल के लोगों में आप देखते भी हैं ये सारी चीजें। <clears throat> एक मूवी आई थी जिस मूवी का नाम था मद्रास कैफे, जिसके अंदर यही आपको देखने को मिलेगा कि राजीव गांधी का असैसिनेट कैसे किया गया है। जॉन इब्राहिम की मूवी है और इसमें एक तरीके से अच्छे से इन चीजों को कवर करके दिखाया गया है। खैर एक तर, अब आप देखेंगे कि उस वक्त श्रीलंका की मदद क्यों गवर्नमेंट ने भारत यहाँ पर लिट्टे के लोगों की मदद करनी चाहिए थी क्योंकि वो भारत के लोग थे। तो यहाँ पर भी एक अलग पर्सपेक्टिव निकल के आता है कि श्रीलंका जो हो गया उस वक्त, आपकी आज की डेट में आप देखते हैं तो श्रीलंका में <clears throat> सॉरी श्रीलंका में कहीं ना कहीं चीन जो है अपना इन्वेस्टमेंट करना चाहता है। और ये सारी चीजें उस वक्त भी थी कि भारत के लिए जो श्रीलंका है, जो छोटे-छोटे आइलैंड जो देश है वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है लोकेशन वाइज, कि भारत यहाँ पर अपना जो वर्चस्व खोना नहीं चाहता, इनके साथ बना के रखना चाहता है ताकि भारत के अंदर शांति बनी रहे। तो एक तरीके का नजरिया वहां पर यह भी निकल के आता है। खैर नवंबर 2013, 2014 ये सारी बातें जो है आपको पीडीएफ के रूप में मिल जाएंगी, आप देख सकते हैं। अब यहां पर आप देखेंगे 2015 में Perarivalan ने तमिलनाडु के राज्यपाल से दया याचिका सौंपी और Article 161 के तहत रिहाई की मांग की थी। अब एक सवाल यहां पर आते हैं कि क्या गवर्नर जो है 161 के तहत हत्या से, जो हत्या के जो आरोपी हैं, मतलब जिनको फांसी की सजा दी गई है, क्या उसकी सजा को माफ कर सकते हैं? भाई राष्ट्रपति जो है, राष्ट्रपति 72 आर्टिकल के तहत तो कर सकते हैं, क्या गवर्नर कर सकते हैं? नहीं कर सकते। तो एक क्वेश्चन यहां पर भी आपके लिए खड़ा हो जाता है। खैर इसका भी जवाब आपको मिलेगा, टेंशन नहीं लेना। अब 6 सितंबर 2018 को तमिलनाडु के राज्यपाल, राज्यपाल ने इस फैसले में देरी कर, देरी के कारण Supreme Court ने कहा कि राज्यपाल को Perarivalan की याचिका पर निर्णय लेने का अधिकार है और वो कर सकते हैं। तत्कालीन मुख्यमंत्री पलानी स्वामी 2018 की बात है, अध्यक्षता वाली तमिलनाडु कैबिनेट ने सभी 7 दोषियों को रिहा करने की सिफारिश की थी। अब एक चीज ध्यान रखना, वो सिफारिश किसको करेंगे? वो सिफारिश करेंगे राज्यपाल को। राज्यपाल के पास पावर है 161 के तहत कि वो मौत की सजा हुए, जिसको मौत की सजा मिली हुई है उसको भी वो पैरा मतलब कि क्षमा याचना कर सकते हैं, पार्डन कर सकते हैं। तो वहां पर जब गवर्नमेंट इनको सिफारिश कर रही है राज्यपाल को, और राज्यपाल किसकी एड एंड एडवाइस पे काम करता है? ऑब्वियसली सरकार की, जो वहां की गवर्नमेंट होती है, जैसे कि तमिलनाडु है, तमिलनाडु की जो सरकार है वहां पर उनकी एड एंड एडवाइस पे राज्यपाल काम करते हैं। लेकिन यहाँ पर राज्यपाल उनकी एड एंड एडवाइस पर काम करने की बजाय अपने ही हिसाब से काम कर रहे थे और इसमें देरी कर रहे थे। अब देरी करते करते ये बात आ गई Supreme Court के पास। Supreme Court ने कहा कि भाई हम जो हैं 142 आर्टिकल का यूज करते हैं और यहां पर रिहा करते हैं जो A.G. Perarivalan है, जो हत्याकांड के जो दोषी हैं राजीव गांधी के, 31 साल बाद इनको रिहा कर दिया गया है। और अभी आप देखते हैं तो एक अलग ही माहौल वहां पर देखने को आपको मिलेगा। खैर अब बात करते हैं हमारे सामने जो Supreme Court है वहां पर उन्होंने कहा है कि संघवाद की रक्षा करते हुए, यानी फेडरलिज्म की रक्षा करते हुए कहा कि हत्या के मामले में दोषियों द्वारा किए गए आर्टिकल 161 के तहत क्षमा की याचिका के मामले में राज्यों के पास राज्यपाल को सहायता और सलाह देने की शक्ति है। मतलब कि एड एंड एडवाइस पे काम करेगा राज्यपाल, ये कहा गया है, ये Supreme Court ने भी कहा है। और ऑब्वियसली अगर आप देखते हैं हमारे संविधान को उठाकर तो वहां पर राज्यपाल की एक परिभाषा निकल के आती है कि राज्यपाल जो है वो एड एंड एडवाइस यानी सहायता और सलाह पर काम करेगा। किसकी? जो कैबिनेट, जो मिनिस्ट्री है, जो वहां की रिस्पेक्टिव स्टेट गवर्नमेंट है उनके वहां पर। आर्टिकल 161 में यह प्रावधान है कि किसी भी मामले से संबंधित किसी भी कानून के खिलाफ किसी भी अपराध के लिए राज्य द्वारा दंड दिए गए संबंध में राज्यपाल के पास दंड को निलंबित करने, दंड की अवधि को कम करने, दंड के स्वरूप को परिवर्तित करने, इवन पार्डन करने की उनके पास ये पावर है। यहां पर यह बात बोली गई। अब बात करते हैं सर्वोच्च न्यायालय का निर्णय। देखिए सर्वोच्च न्यायालय Supreme Court ने कहा कि तमिलनाडु जो मंत्रिपरिषद है 2018 में राज्यपाल को दी गई क्षमादान की सलाह संविधान के Article 161 राज्यपाल की क्षमादान की शक्ति है ये के अंतर्गत राज्यपाल के लिए बाध्यकारी है। इसका मतलब ये हुआ, अगर एड एंड एडवाइज आती है गवर्नमेंट की तरफ से, राज्य तमिलनाडु के मंत्रिपरिषद की तरफ से आई 2018, तो यहां पर राज्यपाल के लिए बाध्यकारी हो जाता है कि वो काम करें उसके ऊपर, ये बात बोली गई। क्षमा याचिका पर निर्णय लेने के लिए राज्यपाल की अनिच्छा ने न्यायालय को Perarivalan के साथ न्याय करने के लिए Article 142 के तहत अपनी जो कॉन्स्टिट्यूशनल पावर्स हैं, जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पावर्स हैं, उनका यूज करने के लिए विवश कर दिया। यहां पर Perarivalan को रिहा करने के लिए Supreme Court ने Article 142 का इस्तेमाल किया, जो न्यायालय को एक तरीके से अलग एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पावर प्रोवाइड करता है। और न्यायालय ने केंद्र के इस तर्क को टोटली खारिज कर दिया, जिसमें कहा गया कि राष्ट्रपति के पास Article 72 के तहत ये पावर है कि वो धारा सेक्शन इंडियन पीनल कोड 302 के तहत हत्या के आरोपी को क्षमादान की याचना जो है वो केवल राष्ट्रपति ही कर सकते हैं। तो ये जो चीज है केंद्र ने बोली थी, लेकिन कोर्ट ने इस बात को नकारा कर दिया कि नहीं, ऐसा नहीं कर सकते हैं। Article 161 के तहत भी ऐसा किया जा सकता है और गवर्नर ये कर सकते हैं। और अगर ऐसा नहीं होगा तो केवल 161 तो एक तो मृत्यु पत्र के समान हो जाएगा। और आज तक जितना जो क्षमा याचना की गई है 70 ईयर्स तक, 70 सालों तक, वो एक तरीके से अमान्य को अमान्य हो जाएंगी, तो ऐसा नहीं हो सकता। तो Supreme Court ने साफ तौर पर ये जो तर्क है वो खारिज ही कर दिया। अब देखिए Article 142 की बात करते हैं, काफी ज्यादा एक तरीके से हम कहेंगे कि कोर्ट के पास भी बहुत ज्यादा अमान्य तरीके से पावर चली गई है। अभी आपके सामने कुछ एग्जाम्पल मैं रखूंगा। डेफिनेशन की बात करते हैं। देखिए Article 142 सर्वोच्च न्यायालय को विवेकाधीन शक्ति प्रदान करता है कि अपनी सोच समझकर जो उनको सही लगता है, ऑब्वियसली इतने बड़े जजेस होते हैं उनके, वो सोच समझकर फैसला करते हैं, क्योंकि इसमें कहा गया है कि सर्वोच्च न्यायालय अपने अधिकार क्षेत्र का प्रयोग करते हुए एक ऐसी डिक्री यानी एक ऐसा ऑर्डर वो पास कर सकते हैं या आदेश दे सकते हैं जो उसके समक्ष, जो कोर्ट के समक्ष काफी टाइम से एक पेंडिंग इशू है या फिर जिसको न्याय नहीं मिल पा रहा है और वहां पर बहुत ज्यादा जरूरत है, तो 142 Article का वो यूज कर सकते हैं। अब यहां पर एक तरीके से बोला गया है कि कंस्ट्रक्टिव एप्लीकेशन है ये। देखिए जब शुरुआत में Article 142 का यूज किया गया था तो काफी लोगों ने, वकीलों ने इसकी प्रशंसा की थी या फिर कहेंगे Supreme Court की प्रशंसा की थी, क्योंकि जिस तरीके से 142 का Article का यूज किया जा रहा था, जिसमें लोगों को जो वंचित वर्ग हैं उनको न्याय नहीं मिल पा रहा था तो उनको न्याय दिया जा रहा था, पर्यावरण की रक्षा की जा रही थी, तो इस तरीके के प्रयास किए जा रहे थे। तो वहां पर शुरुआत में तो Supreme Court की काफी ज्यादा सराहना की गई थी। मानेंगे इस Article का यूज करते हुए ताजमहल की सफाई का निर्णय या फिर कई जो विचाराधीन कैदियों को न्याय प्रदान किया गया था। तो एक काफी बड़ा एक पॉजिटिव इसकी शुरुआत रही थी, स्टार्टिंग की बात करते हैं। अब बात करें कि भोपाल गैस त्रासदी के पीड़ितों से संबंधित यूनियन कार्बाइड के मामले में सर्वोच्च न्यायालय ने खुद को संसद या राज्य की विधानसभाओं द्वारा जो कानून बनाए गए थे उससे भी ऊपर रख दिया। यहां पर एक तरीके से अब 142 आर्टिकल का आप यूज देखेंगे तो कुछ ज्यादा ही यूज करने लग गया था कोर्ट। एक तरीके से यहां पर एक इल्जाम लग गया था कोर्ट के ऊपर कि कोर्ट अपने मनमाने ढंग से जो कानून बनाए गए हैं उससे भी ऊपर हो गए हैं, उनको भी नहीं मान रहे हैं। और यहां पर कोर्ट को यानी Supreme Court को यह बात स्पष्ट करनी पड़ी थी, bar association versus union of India के मामले में कहा गया था कि देखिए आर्टिकल 142 का जो यूज है वो मौजूदा कानून को एक तरीके से हटाना नहीं है, बल्कि एक तरीके से उनके विकल्प के तौर पे काम करना है। और न्यायिक अतिरेक के मामले में यानी जैसे केसेस ऑफ जुडिशियल ओवररीच, जैसे इसमें कहा गया कि हाल ही के वर्षों में जो Supreme Court है कई ऐसे निर्णय दिए हैं जिसमें 142 आर्टिकल जो है उसका यूज करते हुए जहां पर न्यायालय को एक सेपरेशन ऑफ पावर का यूज किया गया है। हमारे संविधान में जो structure of basic structure of constitution है जिसमें सेपरेशन ऑफ पावर है, पार्लियामेंट की जैसे अलग पावर है, जुडिशियल की और पावर है, तो यहां पर जैसे सेपरेशन ऑफ पावर है इस कॉन्सेप्ट को एक तरीके से 142 आर्टिकल का यूज करते हुए ओवररीच कर दिया गया है कोर्ट के द्वारा। तो ये एक इल्जाम लगा है कोर्ट के ऊपर। अब जैसे बात करें कि देखिए राष्ट्रीय एवं राजमार्गों में शराब की बिक्री पर प्रतिबंध, देखिए केंद्र सरकार ने ये एक नोटिफिकेशन निकाला था जहां केवल राष्ट्रीय यानी जो नेशनल हाईवेज हैं वहां पर जो किनारे होंगे उन मतलब कि जो नेशनल हाईवे के किनारों पर शराब की दुकानों पर प्रतिबंध लगाया गया था। लेकिन Supreme Court ने अपनी एंट्री लाते हुए कहा, आर्टिकल 142 का यूज करते हुए कहा कि देखिए 500 मीटर की दायरे में जो है वो प्रतिबंध लगा दिया था कि वहां पर नहीं हो सकती। फिर इसके बाद Supreme Court ने आगे क्या किया, वहां पर भी एक्शन लिए जहां पर जो राज्य सरकारें हैं, जो स्टेट गवर्नमेंट है, जो स्टेट हाईवेज है, वहां पर भी अपने इस 142 आर्टिकल का यूज कर डाला। और इस तरीके के फैसलों से आर्टिकल 142 को लागू करने के लिए न्यायालय के विवेक के बारे में अनिश्चितता पैदा कर दी है। मतलब कि जहां पर व्यक्तियों के मौलिक अधिकारों की भी अनदेखी की जा रही है, 142 आर्टिकल का इस तरीके से यूज किया जा रहा है। तो यहां पर कोर्ट के ऊपर भी इल्जाम लगना स्टार्ट हो गया। आगे की राह क्या हो सकती है? देखिए सर्वोच्च न्यायालय को इस बात पर एक तरीके से आत्मनिरीक्षण करने की आवश्यकता है, यानी खुद रिव्यू करें, जांच करें कि क्या 142 आर्टिकल की जो पावर्स हैं उनका स्वतंत्र स्रोत के रूप में उपयोग, एक क्या उनके ऊपर कोई गाइडलाइंस या नियंत्रण किया जाना चाहिए या नहीं किया जाना चाहिए। साथ ही साथ एक अन्य विकल्प यह भी है कि जो आर्टिकल 142 का यूज करके जो भी निर्णय दिए गए हैं, जो भी मामले आए हैं, कम से कम वहां पर पांच न्यायाधीशों की एक संविधान पीठ को भेजा जाना चाहिए, ताकि यहाँ पर पांच न्यायाधीश होंगे वो एक तरीके से जहां पर दो ही व्यक्ति या फिर दो जजेस फैसला कर रहे हैं वहां पर पांच करेंगे तो एक कंस्ट्रक्टिव आइडिया, कंस्ट्रक्टिव निर्णय निकल कर आएगा। तो यहाँ पर पांच न्यायिक जो एक तरीके से कहेंगे उनके दिमागों का परिणाम मिल सकेगा हमें। और उन सभी मामलों में जहां अदालत 142 को लागू करती है, सरकार को एक काम करना चाहिए, जिस तारीख से लागू किया गया है, जिस भी फैसले को दिया गया, तो वहां पर वो एक तरीके से उनके नेगेटिव असर क्या पड़े आने वाले टाइम में, छह महीने में या एक साल में, तो एक तरीके से एक पेपर निकाले, व्हाइट पेपर निकाले, वहां पर पॉजिटिव नेगेटिव इफेक्ट सब चीजों के बारे में बताए वहां पर कि हाँ भाई इनके इस आर्टिकल का यूज करने से ये पॉजिटिव इफेक्ट पड़ा, ये नेगेटिव इफेक्ट पड़ा, ताकि जान सके कि 142 आर्टिकल का गलत ढंग से यूज ना हो रहा हो। अब बात करते हैं कि राष्ट्रपति की क्षमादान की शक्तियां। देखिए आर्टिकल 170, 161, 142 और एक आर्टिकल आता है 72। हम बात करेंगे 72 जिसमें राष्ट्रपति के पास पावर है कि वो किसी को क्षमादान कर सकते हैं भले ही उसको फांसी की सजा हो। सेम यहां पर हम बात करते हैं कि कितने तरीके की होती है। एक होता है कॉम्यूटेशन। कॉम्यूटेशन का मतलब होता है कि किसी को सजा प्राप्त है तो वहां पर उसका आ, प्रकृति यानी उसकी नेचर बदल देना, जैसे कि मृत्युदंड को कठोर कारावास में कर देना। एक होता है रिमिशन। रिमिशन के मतलब होता है कि सजा की अवधि बदलना, जैसे दो साल से एक साल कर देना, लेकिन सेम कंडीशन मतलब कि सजा जो है वो पनिशमेंट जो है वो सेम रहेगी, हाँ टाइम कम कर दिया जाएगा। एक होता है रेस्पाइट यानी विराम। कुछ विशेष परिस्थितियों में इस तरीके का विराम दिया जाता है। फॉर एग्जाम्पल कि कोई गवर्नमेंट प्रेग्नेंट महिला है तो वहां पर इस तरीके का जो है वो राष्ट्रपति जो है यहाँ पर विराम यानी इस इस पावर का यूज कर सकते हैं। फिर हम बात करते हैं रिप्राइव यानी परिविलंबन, यानी कि किसी व्यक्ति को फांसी की सजा है और उसको कुछ समय चाहिए ताकि वो लघु करने यानी कॉम्यूटेशन या रिमिशन इन इनका यूज कर सके या पैरडन जो है वो इनकी याचिका कर सके, तो यहाँ पर इस तरीके का वो यूज कर सकते हैं। इसके अलावा पार्डन है जो पूर्ण रूप से माफ कर दिया जाता है, चाहे वो किसी भी तरीके का किसी भी मामले में हो, तो ये राष्ट्रपति के पास पावर आती है। क्लियर? तो उम्मीद करता हूं कि ये पूरा टॉपिक आप लोगों को समझ में आ गया होगा। देखिए ऑब्वियसली इसको लेकर काफी लोगों को कुछ नेगेटिव कुछ पॉजिटिव व्यूज हो सकते हैं, लेकिन हमें एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से चीजें काम करनी है। तो वीडियो पसंद आई है तो बेशक लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा ही पसंद आए हैं तो शेयर कर सकते हैं चैनल को एज वेल एज वीडियो को। पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता चुका हूं, टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.